नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 9 जुलाई मंगलवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर। आजम खान के रिजॉर्ट पर चल रहा बुलडोजर। दिल्ली में इंटरनेशनल ऑर्गन ट्रांसप्लांट रैकेट का खुलासा। हाथरस हादसे पर एक्शन, एसडीएम, सीओ, तहसीलदार, इंस्पेक्टर समेत छह अफसर सस्पेंड। वाहन चालकों को अब देना होगा आधा टोल, नोटिफिकेशन जारी। विराट कोहली के बेंगलुरु स्थित पब पर एफआईआर। और अब खबरें विस्तार से सुनिए। यूपी के रामपुर में आजम खान के हमसफर रिजॉर्ट पर बुलडोजर चल रहा है। प्रशासन की टीम मंगलवार सुबह अचानक तीन बुलडोजर और भारी फोर्स लेकर रिजॉर्ट ढहाने पहुंची। यह रिजॉर्ट आजम की पत्नी डॉक्टर तंजीन फातिमा और उनके बेटे अब्दुल्ला के नाम है। रिजॉर्ट ग्राम समाज की जमीन पर बनाया गया था। प्रशासन ने इसे ढहाने का नोटिस दिया तो तजीना फातिमा कोर्ट चली गई थी। बाद में वह कोर्ट में केस हार गई थी। आजम खान सीतापुर जेल में बंद हैं। दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने मंगलवार को इंटरनेशनल ऑर्गन ट्रांसप्लांट रैकेट का खुलासा किया है। मामले में एक महिला डॉक्टर समेत सात लोगों को गिरफ्तार किया गया है। क्राइम ब्रांच के डीसीपी अमित गोयल ने बताया कि इस रैकेट का मास्टरमाइंड एक बांग्लादेशी है। गोयल ने बताया कि रैकेट में शामिल रसेल नाम का एक व्यक्ति मरीजों और डोनर्स की व्यवस्था करता था। वे प्रत्येक ट्रांसप्लांट के लिए 25 से 30 लाख रुपए लेते थे। हाथरस हादसे के सात दिन बाद यूपी सरकार ने बड़ा एक्शन लिया। एसडीएम, सीओ, इंस्पेक्टर समेत छह अफसरों को सस्पेंड कर दिया। सरकार ने एसआईटी की रिपोर्ट के बाद यह कार्रवाई की। एसआईटी ने सोमवार रात सीएम योगी को 900 पेज की रिपोर्ट सौंपी थी। सरकार ने एसडीएम रविंद्र कुमार, सीओ आनंद कुमार के अलावा इंस्पेक्टर, तहसीलदार और चौकी इंचार्ज कचोरा और पारा को सस्पेंड कर दिया। National highway authority of India ने आखिरकार जयपुर किशनगढ़ छह लेन हाईवे की टोल दरों में संशोधन कर दिया है। जयपुर से किशनगढ़ के बीच अब 24 घंटे में रिटर्न जर्नी पर आधा ही टोल देना होगा। पिछले सप्ताह एनएचएआई ने नई टोल दरों का संशोधित गजट नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। करीब 21 साल से इस नेशनल हाईवे पर रिटर्न जर्नी पर भी टोल में कोई छूट नहीं मिल रही थी। बेंगलुरु में विराट कोहली के पब में देर रात तेज आवाज में म्यूजिक बजाने के आरोप में एफआईआर दर्ज की गई है। विराट का पब एमजी रोड पर स्थित है। डीजीपी सेंट्रल ने बताया कि पब सोमवार देर रात डेढ़ बजे तक खुला था। बेंगलुरु में रात एक बजे तक ही पब खोलने की परमिशन है। तीन चार अन्य पब के खिलाफ भी केस दर्ज किए गए हैं।
राजस्थान में मंत्रिमंडल फेरबदल और विस्तार की चर्चा सियासी गलियारों में तेज हो गई है। राज्य में अभी विधानसभा का बजट सत्र चल रहा है। ऐसे में संभवतः अगस्त में भजनलाल सरकार के मंत्रिमंडल में बदलाव हो सकता है। भाजपा के दिल्ली से जुड़े उच्च पदस्थ सूत्रों के अनुसार पिछले दिनों मुख्यमंत्री bhajanlal sharma दिल्ली गए थे। दिल्ली यात्रा के दौरान मंत्रिमंडल फेरबदल और विस्तार को लेकर कुछ नेताओं से फौरी तौर पर चर्चा कर हो चुकी है। जिन विधायकों ने अच्छा परिणाम दिया है, उनको मंत्री पद से नवाजा जा सकता है। जिन मंत्रियों के यहाँ परिणाम खराब आया और मंत्री के रूप में छह माह की परफॉर्मेंस भी खराब रही है, ऐसे मंत्रियों को हटाया भी जा सकता है। बताया जा रहा है कि तीन से चार मंत्रियों को लेकर दिल्ली में ज़्यादा शिकायतें हैं। इन दिनों पूरे राजस्थान पर मानसून मेहरबान है। इसके अलावा आसपास के राज्यों में भी अच्छी बारिश होने से प्रदेश की नदियों में भी पानी आने लगा है। sriganganagar व हनुमानगढ़ जिलों की जीवनदायिनी घग्गर नदी में आज अल सुबह पानी आ गया। इससे किसानों में खुशी की लहर दौड़ गई। किसानों का कहना था कि पानी आने से धान की बुआई की जाएगी। वहीं आज सुबह राजधानी जयपुर में सवेरे धूप निकली, लेकिन इसके बाद करीब सात बजे आसमान में घने बादल छा गए। मौसम विभाग ने आज राजधानी जयपुर सहित प्रदेश में कई स्थानों पर बारिश की संभावना जताई है। इस वर्ष पाँच नए सरकारी मेडिकल कॉलेज खुलने का इंतजार कर रहे राजस्थान के मेडिकल स्टूडेंट्स की उम्मीदों को झटका लगा है। नेशनल मेडिकल कमीशन ने नागौर, सवाई माधोपुर, बारां, बांसवाड़ा और झुंझुनू में शैक्षणिक सत्र 2024-25 से प्रवेश शुरू करने के लिए राज्य सरकार की ओर से किए गए आवेदन को खारिज कर दिया है। एनएमसी ने देश भर के 113 कॉलेजों पर अंतिम निर्णय लेकर इनकी सूचना इनके प्रबंधन को भेजी है। इनमें राज्य के पाँच सरकारी के अलावा छह निजी भी हैं, जिनमें दो दो जयपुर, जोधपुर सहित एक एक sriganganagar और कोटा का है। राहुल सुबह 10 बजे लखनऊ एयरपोर्ट पर उतरे। सड़क मार्ग से रायबरेली पहुँचे। रास्ते में रुककर हनुमान मंदिर में पूजा अर्चना की। मंदिर में 15-20 मिनट तक रुके। वोटिंग के दिन भी इसी मंदिर में पूजा की थी। शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत प्रदेश के निजी स्कूलों में निःशुल्क पढ़ाने वाले हजारों बच्चों के सामने सत्र के बीच में फीस का संकट गहरा गया है। ये वे बच्चे हैं जिनका पिछले सत्र में निजी के साथ सरकारी स्कूलों में भी प्रवेश प्रदर्शित हो रहा था, पर बाद में सत्यापन करवाए जाने पर इनका प्रवेश तो निजी स्कूलों में ही मिला, लेकिन शिक्षा निदेशालय ने सत्यापन रिपोर्ट में खामी मानते हुए सत्यापन फिर नए सिरे से करवाने के निर्देश दे दिए। अब चूँकि नया सत्र शुरू हो गया है और उन बच्चों के पुराने सत्र की पुनर्भरण राशि अब तक जारी नहीं हुई है, लिहाजा स्कूल संचालकों ने उन बच्चों से फीस की मांग शुरू कर दी है। ऐसे में आर्थिक आधार पर कमजोर वर्ग के इन बच्चों के सामने बीच सत्र में पढ़ाई का संकट गहरा गया है।
राजस्थान पिछले तीन दशक में पूरी तरह कर्ज के पंजे में जकड़ चुका है। अब राज्य में हर बच्चा कर्जदार बनकर ही पैदा हो रहा है। यदि प्रत्येक व्यक्ति कर्ज की गणना की जाए तो राज्य में पैदा होने वाले हर बच्चे पर सत्तर हजार आठ सौ रुपये का कर्ज चढ़ जाता है। राजस्थान के हालात इतने विकट है कि कर्ज की किश्त चुकाने के लिए भी कर्ज लेना पड़ रहा है। भजनलाल सरकार ने भी लेखानुदान में पहले ही संकेत दे दिए कि इस साल भी सत्तासठ हजार दो सौ चालीस करोड़ रुपए से अधिक का कर्ज लिया जाएगा। यही औसत रहा तो आगामी पाँच साल में कर्ज भार करीब तीन पॉइंट पाँच लाख करोड़ रुपए और बढ़ जाएगा। राजस्थान की bhajanlal sharma सरकार बुधवार को विधानसभा में अपना पहला पूर्ण बजट पेश करने जा रही है। इससे ठीक पहले प्रदेश congress अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने आगामी बजट को लेकर भजनलाल सरकार पर निशाना साधा है। डोटासरा ने कहा है कि हमने जो बजट दिया था उस बजट के काम को अगर bjp पूरा करती है तो हम मानेंगे इन्होंने कुछ किया है। डोटासरा ने कहा कि इन्होंने हमारे सभी बजट के कार्यों और योजनाओं को रोकने का काम किया है। हमारे मुख्यमंत्री जो अंतरिम बजट लेकर आए थे उसमें से एक भी घोषणा पर इन्होंने काम नहीं किया है। यह दिशाहीन सरकार है। चंडीगढ़ में पंजाब के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित ने न्यायमूर्ति शील नागू को पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ दिलाई। इस दौरान हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी और पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान भी मौजूद रहे। राजसमंद नगर परिषद के ट्रेंचिंग ग्राउंड में कचरा निस्तारण का काम पिछले दो माह से बंद पड़ा है। इसका मुख्य कारण सरकार की ओर से वीजीएफ के तहत 1.35 करोड़ का भुगतान नहीं किया जाना बताया जा रहा है। इसके कारण ट्रेंचिंग ग्राउंड पर कचरे के पहाड़ फिर से लगने शुरू हो गए हैं। शहर से प्रतिदिन 25 से 30 टन के बीच कचरा निकलता है। राजस्थान में इन दिनों कॉलेजों और यूनिवर्सिटी में एडमिशन प्रक्रिया शुरू हो गई है। इसको लेकर गवर्नमेंट कॉलेज ने छात्रों को खुशखबरी दी है। अब दो शैक्षणिक सत्रों में अंतराल के कारण एडमिशन से वंचित रह गए छात्र भी कॉलेजों में एडमिशन ले सकेंगे। इस संबंध में राजस्थान कॉलेज आयुक्तालय ने आदेश जारी किए हैं। कॉलेजों की ओर से जारी सूचना के बाद उन विद्यार्थियों को भी लाभ मिलेगा जो किसी कारणवश पिछले दो सालों में कॉलेज नहीं जा सके थे। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए SBT News. धन्यवाद।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।